हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैग टू माई चैनल नतासा की रसोई आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फिस्ट फ्राइए मैं रोह फिस्ट को लेई हूँ आप चाहे तो किसी भी फिस्ट का यूज़ कर सकते हैं हम लोग रोह फिस्ट खाते यह लिए रोही यूज़ कर रहे है तो चलिए सबसे पहले फिस्ट को मैरिनेट करते हैं फिस्ट फ्राइए बनाने के लिए मैं ली हूँ हाफ केजी रोहु फिस्ट गरम मसाला वन टीस्पून धन्या पाउडर वन टीस्पून जीरा पाउडर वन टीस्पून हल्दी पाउडर हाप टीस्पून चिली पाउडर तो चलिए अब इसे हम मैरिनेट करते हैं मैरिनेट करने के लिए फिश को फिश में सबसे पहले मैं सारे अपने जो मसाले है उसको अच्छे से इस पर डाल देंगे अब इसमें मैं डाल चुक्ती हूं अब इसमें मैं डालूंगे नमक इसमें मैं कॉंट्रोर ली हूं तू टेबले स्पून इसे भी मैं सारे इसमें इच्छे से डाल दूंगे इसमें डालूंगे अध्रक लाश्न का पेस्ट टूटेबले स्पून इसमें इसमें अच्छे से डाल दूंगे अब इसे अच्छे से मैं मैरिनेट करने के लिए इसे पहले मिक्स करके थोड़े दिर हाफ एनावर इसे मेरिनेट करने के लिए छोड़ दूंगे ताझि अच्छे से सारा मिक्स हो जाए आप कॉंट्रॉर के जगा इसमें बेसं का भी यूस कर सकते हैं बट कॉन्फ्रोर में यह ज्यादा को क्रिस्पी लगेगा ज्यादा अच्छा फ्लेवर आता है इसलिए मैं कॉन्फ्रोर ही यूज़ करती हूँ यह देखें यह हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है अब इसे मैं हाफ एन और आवर मैरिनेट होने के लिए रख दूँगे आप चाहे तो इसे फ्रीज में भी रख सकते हैं मैरिनेट करने के लिए तो चलिए हाफ एन और के बाद इसे हम फ्राइ करेंगे यह देखें मेरा आप चाहे तो कोई भी ओईल का यूज कर सकते हैं तो चलिए अब इसको फ्राइ करते हैं मेरा फ्रीज अच्छे से हाफ एन आवर मैरिनेट हो चुका था यह देखें अब इसे मैं फ्राइ कर लोगे अच्छे से इसे हम फुल फ्लेम में भी प्राइ करेंगे फिस को लो फ्लेम में कभी भी प्राइ नहीं करने चाहिए नहीं तो वो जल्दी चूट जाता है कि फिस बहुत ही जल्दी प्राइ होता है हमारा इसे बीच मीच में थोड़ा हलका साइसे, मैं हलका सैसे स्टोर कर लेती हूं, आप इसे बीच मीच में पे चेक करते रहें, बिलकुल, एक बार मैंचे, अब इसे थोड़ा फ्लट कर ये देखे, ये देखे, अब हलका सा फ्लेम को मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राइ करूंगी, नहीं तो फिर ये अंदर से थोड़ा कच्चा भी रह जाएगा, याद रखे कि फ्लेम को बिलकुल लो नहीं करना है, ये खाने में काफ की तेस्थी लगता है, इसलिए आप एक बर इसे जरूर ट्राइ करें, घर पर बनाकर, ये देखे, अब इसे में थोड़ा एक बर फिर से इसे, बीच में प्लट दूँगी हलका, ये देखे, यहाँ पर भी मैं थोड़ी से और हलका सा मीडियम फ्लेम इसे, और प्ला एक खलूंगी दूछरे साइड भी, अब मैं कैस्टो खुल कर दी हूँ, ताकि एच्छे से मेरा क्रिस्पी हो जाए हलका, ये देखे, मेरा फिस अच्छे से फ्राइ हो चुका है, दोनों साइड में अच्छे से, ये देखे, ताकि अच्छे से फ्राइ हो चुका है, अब मैं एक प्लेट में टीशू पेपर ले ली हूँ, मैं उसी में निकालूंगी नफिस को, ये देखे, अब चलिए इसी तरह हम अपने सारे फिस को फ्राइ कर लेते हैं, ये देखे, इसी तरह मैं अपने सारे फिस को फ्राइ कर लेंगी, ये देखे, ये खाने में काफी टेस्टी लगता है, ये बहुत ही अच्छा, ये जटपट बनने वाला एक सनैक्स के रूप में है, आप चाहे तो इसे कभी भी चाहे, तो घर पर तुरंद बना कर जटपट खा सकते हैं, ग्रेवी वाली फिस बनाने में टाइम लगता है, बट ये फिस तुरंद बन जाता, ज्यादा टाइम टेकन नहीं है, इसलिए आप इसे जटपट घर पर बनाएं, और जरूर से खाएं, ये देखे, अभी से हम ऐसे बीच में, इसे हम कलर देते हैं, ये देखे, और हम गैस क ये फ्लेम को भी मेडियम में कर दिये हूँ, ताकि अंदर से थोड़ा अच्छे से पख जाए, ये देखे, मेरा फिस्ट अच्छे से प्राइब हो चुका है, अब वेस्टे, अपने प्लेट में, निकाल देती हूँ, वापस, ये देखे, मेरा फिस्ट फ्राइब रेडी है, मैं इसे सैलड के साथ सर्व कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे चट्टी के साथ, सौस के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं, ये किसी के साथ भी काफी अच्छा लगता है, आई होप आपको मेरी रेस्पी आज अच्छी लोगी होगी, ऐसी ही अच्छी अच्छी रेस्पी मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगे, इसके लिए आप मेरे चैनल को सेर और सब्सक्राइब करना ना भूले, तब तक के लिए थैंक यू, बाबाए